जी असलाम लेकूम मैं हुरानाथ नामदसर यूपियन उनिवर्सल प्रॉपर्टी नेटवर्क के ब्रेटफर्म से आज मैं अपने रेग्लियू वियर्स से बात करना चाहरा हूं आज करना चाहरा है जिनकी बहुत सारे कस्टमर्स इस चीज़ से कनफ्यूज़ है कि सुप्रीम कोट आफ पाकिस्तान के लैंड का जो ओवर और एक केसे चल रहा है उसके होते हुए हमें यहां पे इंस्टॉर्मेंट जमा करवानी चाहिए यह नहीं करवानी चाहिए जबके वाज़ तोर पे सुपीम कोट आफ पाकिस्तान की दरफ से वाज़ इंस्टॉक्शन्स यह दी जा चुकी है कि Registrar Supreme Court of Pakistan के नाम से आप इंस्टार्मेंट जमा करवा सकते हैं अभी भी बहुत बड़ी तादात कस्टमर्स की यह है जो पूछना चाहरे हैं कि हमें इस तरह की जो क्रिटिकल सिटुएशन में इंस्टार्मेंट जमा करनी चाहिए यह नहीं तो लेकर इसके अंदर अगर आप मेरी राय जाना चाहरे हैं तो मैं तो अकसर लोगों को यह राय देता हूं कि अभी आप लोग अपनी इस्टार्मेंट जमा नहीं करवाएं क्योंकि आप लोग इस सिटुएशन को क्लियर होने तक का वेट कर लें और आई डोंट थिंग के बैरिया दो से तीन इस्टार्मेंट जमाएं ना करवाने पर आपकी किसी भी प्रॉपर्टी को कैंसल करेगा यह कोई भी सर्चार्ज इसके उपर अप्लाएब होगा जबके बैरिया के उपर खुद से अभी टफ टाइम चल रहा हैं अभी जो प्रॉटी फॉर में फॉर्टी फाइव में प्लॉट्स जिनके वो लोग इस्टार्मेंट जमा करवाना चाहते हैं तो उन लोगों को मैं तरीका कार बता देता हूं कि स्ट्रार सुप्रीम कोट ऑफ पाकिस्तान का पे और बनवालें किसी भी बैंक से बनवालें जैसे आप बनाने तो बैरिया टाउन कराची में मार्केटिंग अपार्टमेंट पे आप इसी काउंटर पे तश्रीफ लाएं और वहां पे बैरिया के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वह आपको बैरिया की स्टेंप के साथ आप से यह वे और रसीव करेंगे और इसकी अक्नालिजम और बहुत प्लियर बहुत वाज़ा रहें इस चीज के बारे में के बैरिया टांग में एक इंस्टार्मेंट जनाव भी हो लिए हैं लेकिन वन्स अगें इस अप टू यू इस यूर चोईस कि अगर आप इसको जमा करवाना चाह रहे हैं या उसका वेट करना चाह रहेंगी यूरिसल प्रॉपटी नेटवर्क कभी भी मिस ना करें और हमारी इस वीडियो कुछ जादे से जादा शेयर कीजिए ताके इससे लोग मुस्तफीद हो सकें थैंक यू